हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं Anuradha और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। पीरियड्स के दौरान बाल आपको नहीं धोना चाहिए। अगर आप पीरियड्स के दौरान बाल धोएंगे तो आप इनफर्टाइल हो जाएंगे। पीरियड्स के दौरान बाल धोने से सीरियस हेल्थ इशू भी हो सकता है। पीरियड्स के दौरान बाल धोने से आप कभी प्रेग्नेंट नहीं हो सकते हैं। ऐसे बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर वायरल है और ऐसे बहुत सारे वीडियो आपने यूट्यूब पर देखे होंगे। सो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे क्या सच में पिरीयडस मे बाल धोने से आप प्रेग्नेंट नहीं हो सकते हैं या फिर आप इनफर्टाइल हो जाएंगे। इसके पीछे जो सच्चाई है वो जानने के लिए आपको वीडियो अंत तक जरूर देखना होगा। सो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए फ्रेंड्स, पीरियड एक नेचुरल प्रोसेस है जो कि हर महिलाओं को हर महीने आता है, जिसमें कि कुछ ब्लड्स और कुछ सेल्स पास होता है आपके वजाइना के थ्रू, क्योंकि हर महीना एक फर्टाइल वोमेन में एक एग मैच्योर होता है और वो आकर आपके फैलोपियन ट्यूब में रहता है। इसके बाद अगर वो एग स्पर्म से नहीं मिल सकता या फिर फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता है तो वो जो एग है और उसके साथ साथ जो यूटरस का जो लाइनिंग होता है जो कि बच्चे रखने के लिए या फिर प्रेगनेंसी के लिए तैयार होता है, वो श्रेड होकर निकलता है आपके वजाइना के थ्रू, जिसको कि हम मेंस्ट्रुएशन बोलते हैं। और ये जो प्रोसेस है बिल्कुल भी नेचुरल है। लेकिन जब पीरियड्स होता है तो आपके बड़े बुजुर्ग या फिर आपके माँ या फिर आपके दादी माँ आपको मना करते होंगे कि पीरियड्स के दौरान बाल नहीं धोना चाहिए या फिर नहाना नहीं चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपको इनफर्टिलिटी हो सकता है, यानी कि आप कभी माँ नहीं बन सकते हैं और आपको बहुत ज़्यादा सीरियस हेल्थ इशू हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, इसके पीछे जो कारण है वो है कि जब पहले ज़माने में लोगों के घर में जब बाथरूम नहीं होते थे तो महिलाएं या फिर लड़कियां अक्सर रिवर में यानी कि नदी में ही नहाते थे या फिर तालाब में ही नहाते थे। इसके वजह से नदी का जो पानी है वो प्रदूषित होने का चांसेस था और उस टाइम नदी का जो जल था या फिर तालाब का जो जल होते थे उसी को ही सब लोग यूज़ करते थे पीने के लिए, खाने के लिए या फिर पूजा करने के लिए या फिर और सब एक्टिविटीज़ करने। इसीलिए अक्सर मेंस्ट्रुएटिंग वोमेन को मना किया जाता था कि पीरियड्स के दौरान आपको नहाना नहीं है या फिर आपको बाल धोना नहीं है। और ये जो ट्रेडिशन था वो पीढ़ी दर पीढ़ी हमारे पास भी चला आया। तो और हमारे जो मदर है या फिर ग्रैंड मदर है वो इस जो कॉन्सेप्ट हो वो हमारे पास भी पास कर रहे हैं। इसके पीछे जो असली कारण है वो नहीं बताया गया। और भी बहुत सारे वीडियो में आपने देखा होगा कि पीरियड्स के दौरान नहाने से आपका जो बॉडी का टेम्परेचर है वो कम हो जाता है, आपका यूटरस में सूजन आ जाता है और आपका एक क्लॉट निकलने लगता है। ऐसे बहुत सारे वीडियो मैंने भी देखे हैं। लेकिन अगर एक कॉन्सेप्ट होता कि पीरियड्स के दौरान बाल धोने से या फिर नहाने से आपके यूटरस में सूजन आ जाएगा या फिर आपका जो हीट है वो बिल्कुल भी कम हो जाएगा या फिर और कुछ सीरियस हेल्थ इशू होगा, तो इसके बारे में ज़रूर ही रिसर्च हुई होती और इसके बारे में ज़रूर ही कुछ डाटा मिलता। लेकिन इसके बारे में कोई भी रिसर्च या फिर कोई भी डाटा अभी तक अवेलेबल नहीं। अगर आप किसी भी डॉक्टर से पूछेंगे कि पीरियड्स के दौरान बाल धोने से आपको सीरियस हेल्थ इशू हो सकता है या फिर आपको इनफर्टिलिटी का प्रॉब्लम भी हो सकता है, तो वो बिल्कुल भी इसे नकार देंगे, क्योंकि इसके पीछे कोई भी साइंटिफिक रीजन नहीं है। और एक बात भी आपको ध्यान रखना है कि पीरियड्स के दौरान अगर आप हल्का गुनगुने पानी में नहाते हैं तो आपका अगर पीरियड का पेन हो रहा है या फिर क्रैम्पिंग हो रहा है और इससे भी आपको राहत मिल सकता है। और इसके पीछे कोई भी वैज्ञानिक कारण नहीं है कि अगर आप पीरियड्स में बाल धोएंगे तो आपको इनफर्टिलिटी का समस्या हो सकता है या फिर आपको सीरियस हेल्थ इशू हो सकता है। अगर ऐसा होता तो पूरे विश्व में बहुत सारे महिलाएं हैं और वो सारे महिलाएं पीरियड्स के दौरान बाल धोते हैं, लेकिन वो इनफर्टाइल नहीं होते। पीरियड्स में बाल धोने से इनफर्टाइल होने का कोई भी चांसेस नहीं है। आप चाहें तो पीरियड में बाल धो सकते हैं और आजकल लगभग सभी के घर में बाथरूम्स अवेलेबल है, तो अगर आप पीरियड्स के दौरान नहाते हैं या फिर बाल धोते हैं तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आप ज़रूर पसंद करेंगे और आपके मन में ये डाउट बिल्कुल भी क्लियर हो गया होगा कि पीरियड्स में बाल धोने से या फिर पीरियड्स में नहाने से इनफर्टाइल या फिर कुछ सीरियस हेल्थ कंडीशन होने का कोई भी चांसेस नहीं है। सो, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। सो और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए स्टे हेल्दी स्टे हैप्पी।